नमस्कार, MM rail vlog में आप सभी का स्वागत है गाइस। मैं आपका दोस्त महेंद्र। रेल दिलों को जोड़ती है, रेल देश को जोड़ती है। एक शानदार सफर में दोस्तों आज हम एक नए सफर पर निकलने वाले हैं दोस्तों। और अभी मैं यहाँ हूँ अकोट स्टेशन में दोस्तों। और अभी आप ये देख सकते हैं यहाँ गाड़ी है अकोला अकोट पैसेंजर, यानी अकोट से अकोला जाने वाली पैसेंजर है दोस्तों। और आज दोस्तों हम इसी पैसेंजर ट्रेन से सफ़र करने वाले दोस्तों। और अभी लगभग 8:25 हो चुके हैं और ये गाड़ी यहाँ से निकलने का जो समय है उसका वो 9 बजे का है दोस्तों। तो आज के छोटे से ब्लॉग में हम दोस्तों अकोट से लेकर अकोला तक का सफ़र करेंगे दोस्तों। आज का ये जो जर्नी का रूट है वो बहुत ही छोटा है दोस्तों, मगर ये नया रूट है। तो आज के इस रूट में मेरे साथ बनी रहिए दोस्तों। और दोस्तों मेरा जो चैनल है इसे भी आप लाइक और सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे हज़ारों मंजिल आगे चलने के लिए प्रेरित करता है दोस्तों। तो आज के इस छोटे से सफ़र में अकोट से अकोला तक के सफ़र में मेरे साथ बनी रहिए दोस्तों।
तो दोस्तों ये देखिए अकोट स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर का नज़ारा दोस्तों। अभी गाड़ी पकड़ने के लिए लोग यहाँ इकट्ठे हो रहे, यात्री यहाँ आ रहे हैं दोस्तों। और अभी मैं जो आपको दिखा रहा हूँ ये अकोट स्टेशन पर का नज़ारा है दोस्तों। दोस्तों यहाँ आपके रेल के स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर आपको थोड़ी गंदगी या धूल मिट्टी दिखाई देगी दोस्तों, क्योंकि यहाँ काम करने के लिए कोई रेल का कर्मचारी नहीं है दोस्तों, क्योंकि ये अभी गाड़ी है जो नई नई शुरू हो चुकी है, इसलिए ज़्यादा यहाँ की कोई तक कर्मचारी काम करने के लिए नहीं है दोस्तों।
तो गाइस अभी ट्रेन के हमें निकलने के लिए 9 बजे का समय है, तो अभी 8:30 बज चुके हैं। अभी हमारे पास आधा घंटा है दोस्तों। तो अभी सुबह का टाइम है, तो मैं कुछ खाने पीने के नाश्ता बिस्ता कुछ मिलता है या क्या नहीं इस अकोट शहर में देखता हूँ दोस्तों। तो आप वहाँ तो कहीं पर नाश्ता बिस्ता चाय भी मिला तो बहुत अच्छा होगा दोस्तों।
गाइज ये देखिए अकोट स्टेशन का बाहर का लगभग ये नज़ारा है। यहाँ देखिए सामने अकोट लिखा है, AKOT Akot. और यहाँ कई सारी मोटरसाइकिलें, ऑटो रिक्शा खड़े हैं दोस्तों, लोग आ रहे हैं। और ये है स्टेशन की इमारत। देखिए यहाँ सुबह की उतनी भीड़ नहीं है। और ये देखिए वहाँ घुमक्कड़ लोग भी है बैठे बाहर। जो घुमक्कड़ लोग होते हैं वो ऐसे ही कहीं पर स्टेशन के आसपास रहने के लिए जगह ढूंढते हैं और वहाँ रहते हैं दोस्तों।
ये घुमक्कड़ लोग हैं, वही बड़े सुकून से लोग रहते हैं कहीं पर दोस्तों।
तो गाइज अभी मैं यहाँ अकोट स्टेशन में आकर बैठा हूँ। गाइज अभी हमारी गाड़ी निकलने के लिए 15 मिनट का समय है दोस्तों। अभी 8:45 बज चुके हैं और मैंने बाहर जाकर थोड़ा सा चाय पीकर और एक थोड़ा सा नाश्ता कर कर मैं यहाँ आया हूँ दोस्तों। अभी हमारी गाड़ी यहाँ से निकलने का जो समय है 9 बजे का है दोस्तों, और अभी मैं गाड़ी निकलने का वेट कर रहा हूँ दोस्तों। तो आप देखिए गाड़ी कब निकलती है, 9 बजे निकलती है या।
तो चलिए दोस्तों, अभी गाड़ी निकलने के लिए समय है, तो अभी मैं एक कोच के अंदर, एक डिब्बे के अंदर लेकर जाता हूँ, वहाँ का अंदर का नज़ारा दिखाता हूँ। देखिए लोगों ने अपनी जगह पकड़ी है और वहाँ बैठे हैं आराम से और गाड़ी निकलने का इंतज़ार कर रहे हैं दोस्तों। अभी यहाँ भीड़ आपको दिखाई देंगी, ज़्यादा उतनी भीड़ नहीं है, मगर अभी गाड़ी नहीं है तो शायद ये भीड़ अभी बढ़ जाएगी। यहाँ कुछ लोग भी आपको खड़े दिखाई दे रहे हैं। ये सारे जो लोग हैं ना दोस्तों, ये अकोट से अकोला जा रहे हैं और ये कहीं अकोट से कोई यहाँ कर्मचारी है या कोई जॉब करता है या पढ़ने के लिए जो स्टूडेंट लोग हैं वो यहाँ से इस गाड़ी से सफ़र करे दोस्तों। उन लोगों के लिए गाड़ी बहुत ही लाभदायक हो चुकी है दोस्तों। और यहाँ देखिए ये टॉयलेट के आसपास की जगह। तो गाइज अभी फाइनली 9 बज चुके हैं दोस्तों और गाड़ी ने हॉर्न बजाया है, बजाया है, मतलब हमारी ये जो गाड़ी है वो निकलने के लिए तैयार है दोस्तों। और हमारी गाड़ी अभी निकल चुकी है। और आप दोस्तों मेरे साथ प्लेटफॉर्म पर का जो नज़ारा होता है उसका आनंद लीजिए। मैं उसे आपको दिखाता हूँ प्लेटफॉर्म का पूरा नज़ारा। जब गाड़ी निकलती है ना तो निकलते समय प्लेटफॉर्म पर का नज़ारा देखना बड़ा ही आनंददायी और मज़ा आता है।
दोस्तों ये पैसेंजर गाड़ी है और पैसेंजर गाड़ी में थोड़ा शूट करते समय थोड़ी दिक्कत आती है दोस्तों, क्योंकि दरवाजे के आसपास लड़के या कोई यात्री खड़े होते हैं तो शूट करते समय किसी का हाथ लगता है तो कोई बीच में आता है दोस्तों। मतलब क्या कि जब हम शूट करते हैं ना तो थोड़ी दिक्कत आती है, मगर दोस्तों मुझे इस दिक्कत की कोई परवाह नहीं है, मैं आपके लिए ये शूट कर रहा हूँ दोस्तों। और लीजिए इस सफ़र का आनंद मेरे साथ आप भी। गाड़ी बहुत ही धीमी रफ्तार से दोस्तों स्टेशन के बाहर निकल रही है, आप देख सकते हैं बहुत ही धीमी धीमी चल रही है गाड़ी हमारी। दोस्तों ये देखिए इन लड़कों की रेल के साथ रेस लगी हुई है और ये भाग रहे साइकिल लेकर अपनी। ये बच्चे ऐसे जब रेल चलने लगती है ना दोस्तों, तो ऐसी साइकिल हो या मोटरसाइकिल हो उस पर मटर गश्ती करना अच्छा लगता है, मगर कभी-कभी गलती से मटर गश्ती करना हमारे लिए बुरा भी होता है दोस्तों, उसका अंजाम हमें भुगतना पड़ता है। और ये देखिए दोस्तों अकोट स्टेशन की नेम प्लेट अकोट, और अकोट स्टेशन के प्लेटफॉर्म से हमारी गाड़ी अब निकल चुकी है। और दोस्तों आप मज़ा लीजिए शहर के नज़ारों का। ये देखिए सामने दो कारें चल रही है रोड पर से और बीच में ये झाड़ी। और दोस्तों अब धीरे धीरे हमारी जो गाड़ी है वो स्पीड ले रही है, आप देख सकते हैं धीरे धीरे औसतन इस गाड़ी की स्पीड बढ़ रही है दोस्तों।
दोस्तों हमारी जो गाड़ी है अकोट शहर के बाहर निकल चुकी है और ये अब देखिए यहाँ बिजली के बड़े बड़े खंबे जहाँ से विद्युत यानी लाइट की सप्लाई होती है दोस्तों। दोस्तों ये जो लाइन है ना वो थोड़ी नई है, इस वजह से हमारे जो गाड़ी है वो ज़्यादा स्पीड नहीं ले रही है। मगर अभी मतलब हमारी जो गाड़ी है उसकी औसतन अगर स्पीड हम देखेंगे तो ज़्यादा से नहीं 30 या 35 के आसपास ही होगी दोस्तों। अभी तक दोस्तों आसमान से सूरज के दर्शन नहीं हो चुके। ये काले बादल जो है वो सूरज को ढकने की कोशिश कर रहे हैं, मगर सूरज इन बादलों को चीर के बाहर निकलने की कोशिश कर रहा है दोस्तों। और मैं भी चाहता हूँ जल्दी से जल्दी सूरज निकले और सूरज की रोशनी हमें मिले। 2-3 दिन हो चुके हैं यहाँ सूरज के दर्शन हमें नहीं हो चुके हैं। दोस्तों ये पटसूल स्टेशन है दोस्तों, और पटसूल स्टेशन से हमारी गाड़ी अभी निकल चुकी है। पटसूल स्टेशन बड़ा ही अजीब नाम है दोस्तों। और दोस्तों ये है गांधी स्मारक रोड। गांधी स्मारक रोड स्टेशन से हम अभी निकल चुके हैं।
और दोस्तों ये देखिए बीच में छोटा सा तालाब, इस चारों तरफ से खेत ही खेत है और बीच में ये छोटा सा तालाब है दोस्तों। इसमें अंदर पानी भी है और ये पानी से भरा हुआ तालाब है। और ये सारे जो दिखाई दे रहे हैं ना दोस्तों, ये कपास के खेत है। कपास से हम धागा बनाते हैं और धागे से कपड़ा बनता है दोस्तों।
मला फिरतीच्या झुल्यात झुलवा आणि इसका वल्ल्यात हलवा.
और गाइज आपको दिखाई दे रहा है ये है करोड़ी गांव, करोड़ी गांव। और गाइज अभी हमारी गाड़ी ने अकोला शहर में एंट्री कर ली है। आप देख सकते हैं ये शहर का नज़ारा है।
और गाइज अभी आप जो दिखाई दे रहे हैं ना, ये घना कचरा है शहर का। और ये वेस्ट का जो पहाड़ आपको सामने दिखाई दे रहा है, ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी समस्या है, हमारे पर्यावरण के लिए, हमारी नदी तालाबों के लिए। और इसी समस्या से आज हम परेशान हैं दोस्तों। और ये सामने दोस्तों भुसावल की तरफ जाने वाली लाइन है और उसी लाइन पर ये मजदूर लोग काम कर रहे हैं। और यहाँ ये देखिए एक रेल यान खड़ी है।
दो और लिखा होते 100 100 वाले, एक उसके नाम का लिखा, एक तुम्हारा नाम। चलता वो बेच में भरी हो सकता है वो बॉन्ड से।
और गाइज फाइनली हमारी गाड़ी जो है अभी अकोला स्टेशन में एंट्री कर चुकी है। यहाँ देखिए अकोला स्टेशन की ये नेम प्लेट, और वहाँ एक दूसरे प्लेटफॉर्म पर मालगाड़ी खड़ी है दोस्तों। वो मालगाड़ी प्लेटफॉर्म पर नहीं है, शायद बीच में खड़ी है।
और यहाँ एक बीच में मालगाड़ी खड़ी है दोस्तों, यहाँ भी एक, वहाँ एक, यहाँ एक मालगाड़ी दोस्तों अभी स्टेशन पर।
तो गाइस हमारी गाड़ी लगभग अभी 10:20 में अकोला स्टेशन में पहुंच चुकी है दोस्तों। और दोस्तों हमारी गाड़ी जो है वो अकोट से 9 बजे निकली थी, यानी उसका समय यहाँ 10:20 में पहुंचने का है। तो आज अकोला में ये सही समय पर पहुंची है दोस्तों, एक मिनट भी लेट नहीं हो चुकी है दोस्तों। तो दोस्तों आज के इस छोटे से जर्नी में हमने अकोट से लेकर अकोला तक का सफ़र किया है दोस्तों। तो आज का इस ब्लॉग आपको कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताइए दोस्तों। और मेरा जो चैनल है MM rail vlog, इसे भी आप लाइक और सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। आपके एक सपोर्ट की, एक लाइक की मुझे बेहद और बेहद ज़रूरी है दोस्तों। तो दोस्तों हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। कल फिर मिलते हैं एक नए ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।